हे फ्रेंड्स, तो क्विक अपडेट में बात करेंगे बॉलीवुड की कुछ मूवीज के बॉक्स ऑफिस नंबर के बारे में, ताकि आपको ये पता रहे कि बॉलीवुड की कौन कौन सी फिल्में फिलहाल तो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हुई है। क्योंकि अगर देखा जाए तो Pathaan को छोड़कर अभी के लिए बॉलीवुड की तरफ से जितनी भी प्रेजेंटेशन फिल्मों की की गई है, आई मीन रिलीज, वो इतनी भी ज्यादा कुछ खास बॉक्स ऑफिस पर कमाल नहीं कर पाई है। लेकिन अब शुरुआत करें Pathaan फिल्म से ही, तो ये फिल्म जैसे कि आप सभी को पता होगा कि वर्ल्ड वाइड थाउजेंड प्लस का बिजनेस करने में पूरी तरीके से कामयाब हुई है। और अगर एग्जैक्ट फिगर की बात की जाए तो ये फिगर 1028 करोड़ के है। और इससे हटकर इस फिल्म की जो चर्चा हो रही है, यानी कि कंपैरिजन बाहुबली जैसी फिल्म से, तो हाँ, उस मामले में इस फिल्म ने 531.96 करोड़ का बिजनेस किया है, जिसमें 18 से 20 करोड़ के आसपास की अर्निंग इस फिल्म की बाकी दूसरी लैंग्वेजेस की है, यानी कि वही तमिल, तेलुगु जैसी लैंग्वेजेस, जहां यही कहा जा रहा है कि इस फिल्म का डंका उतना नहीं बजा जितना बजना चाहिए था। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि ये एक अच्छी शुरुआत है जो कहीं ना कहीं उम्मीद तो देती है कि अच्छा कंटेंट ऑडियंस को थिएटर तक लाने के लिए अट्रैक्ट करता ही है। और इस कलेक्शन को हटाने के बावजूद भी ये फिल्म 513 करोड़ के आसपास आकर खड़ी हो जाती है, जो कि Pathaan फिल्म को हिंदी बेल्ट की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बना देती है। लेकिन इसे छोड़ अब बाकी दूसरी जो रिलीज इस फिल्मों की बात की जाए तो इसके एक हफ्ते बाद गांधी गोडसे एक युद्ध जैसी फिल्म भी रिलीज हुई थी, जिसकी कमाई 2.40 करोड़ के आसपास की थी। और फिर बात रही दमन फिल्म की हिंदी रिलीज की, तो उसकी कमाई लाखों में थी, जिससे ये बात साफ हो जाती है कि वो फिल्म हिंदी बेल्ट में पूरी तरीके से फ्लॉप हुई है। और इसके अलावा अनुराग कश्यप की फिल्म प्यार ऑलमोस्ट विद डीजे मोहब्बत जैसी फिल्म भी बिल्कुल भी ओपनिंग नहीं कर पाई है। बाकी ऐसा ही हाल शिव शास्त्री बेलबॉय जैसी फिल्म का भी है। जिसके बाद बात करें सीधे Shehzada फिल्म की, तो इस फिल्म की कमाई हुई है 26 करोड़ की। और अगर बाकी दूसरे कलेक्शन को मिलाया जाए तो इस फिल्म के कलेक्शन 40 करोड़ के आसपास के हुए थे। कुछ इसी तरीके की डिटेल्स मेकर्स की तरफ से दी गई थी, जिससे कि मुझे ये बताने की जरूरत नहीं कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हुई है या फिर फ्लॉप, क्योंकि फिल्म का बजट 80 करोड़ का था। खैर, तो इससे हटकर बात की जाए फिल्म सेल्फी की, तो 130 करोड़ के आसपास की बनी हुई ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बस 11 करोड़ के आसपास के कलेक्शन ही कर पाई है। और इसके एग्जैक्ट वर्ल्ड वाइड फिगर की बात की जाए तो कलेक्शन 17 से 14 करोड़ के आसपास के बताए जा रहे हैं, जिसे लेकर ज्यादा दिमाग लगाना भी एक बेवकूफी ही रहेगी, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा Pathaan फिल्म की रिलीज के बाद से कोई भी बॉलीवुड की तरफ से ऐसी अच्छी फिल्म या फिर कहूँ अच्छा कंटेंट निकल कर नहीं आया है जिसे देख ऑडियंस अपने पैसे खर्च करे। लेकिन अब देखते हैं कि आगे बॉलीवुड की तरफ से Pathaan की इस रेस में या फिर कहूँ अच्छे बिजनेस के ट्रैक को और कौन सी फिल्म ओपन करती है, जिसे लेकर अब फिर क्या बनती है आपकी भी राय जो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। क्योंकि अब वक्त है मेरी तरफ से इस वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk show channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.